हेलो दोस्तों, नमस्कार। You are watching my YouTube channel garden Guruji. तो दोस्तों, मेरी तरह आपके पास भी बहुत सारे पेड़ पौधे होंगे और आप भी नए नए तरह के पौधे ढूंढ रहे होंगे, या फिर आप नए हैं इस समय और ऐसा कोई पौधा ढूंढ रहे हैं जिसे आप गुड लक समझते हैं। तो बहुत सारा यूट्यूब में ऐसे पौधों के बारे में लोग बताते हैं कि ये गुड लक प्लांट है, ये है कि नहीं, कौन सा पौधा हम लगाएं, कौन सा नहीं लगाएं। तो आइए दोस्तों, ऐसे ही एक शानदार से गुड लक प्लांट के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो आइए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। आज मेरे सामने है ये एक पौधा, ये देखिए दोस्तों, ये है कुबेराक्षी, यानी कि धन वृद्धि करने वाला पौधा, और ये गुड लक प्लांट के रूप में ये जाना जाता है। और दोस्तों इसका नाम एक और है, ये क्रेसुला भी इस, इसको कहते हैं, और ये जेट प्लांट भी है। तो बहुत सारे नामों से जाना जाता है ये पौधा, और ये सेकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है ये क्रेसुला का प्लांट या कुबेराक्षी का पौधा। तो दोस्तों इसी तरह से एक ये भी यहीं पे आप देखिए पास में रखा हुआ है जेट प्लांट। तो ये दोनों ही पौधे गुड लक प्लांट हैं। इन दोनों में से कोई से भी पौधे आप अपने घर में लगाइए, बहुत ही बहुत शुभ माने जाते हैं। और ये जो पौधा है क्रेस-, क्रेसुला, इसके मुकाबले थोड़ी सी इसकी पत्तियां बड़ी होती हैं, बहुत चौड़ी होती हैं देखिए, और इसकी पत्तियां बहुत छोटी-छोटी सी होती हैं, इसीलिए देखिए बटन जैसी ऐसे बटन प्लांट के रूप में भी जानते हैं। तो ये दोनों ही जेट प्लांट हैं, पर ये जो प्लांट है इसे अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे क्रेसुला या कुबेराक्षी। तो दोस्तों इस पौधे को यदि आप लगाएंगे अपने घर में तो बहुत बहुत आपको शुभ प्राप्त होने वाला है। और ऐसा माना जाता है कि इस पौधा के लगाने से आपके घर में कुबेर की खजाना आपको मिलेगा, ऐसा लोग मानते हैं। तो दोस्तों आइए हम इस पौधे के बारे में और कुछ बताते हैं। यदि आप इस पौधे को लगाना चाहते हैं तो इसके लिए लगाने का सही समय होता है कि आप नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आप इसको कभी भी लगाइए तो आसानी से ये लग जाता है। और इस पौधे को आप नर्सरी से सीधे ला करके आप लगा सकते हैं। इसके अलावा ये पौधा कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। आप एक पौधे से अनेक पौधे तैयार कर सकते हैं। पर ऑनलाइन भी आप इस पौधे को खरीद सकते हैं। तो बहुत सारे लोग इसमें फ्रॉड भी करते हैं। इस छोटे से पौधे के लिए बहुत सारी ऑनलाइन में पैसे लेते हैं, ढाई से तीन सौ, चार सौ रुपये तक इस क्रेसुला यानी कुबेराक्षी पौधे के पैसे लगते हैं। और जो साधारण नर्सरी होती है हमारे यहाँ, तो लोग पचास से लेके डेढ़ सौ रुपये तक में ये पौधा प्राप्त हो जाता है। और यदि आप के पास एक पौधा पहले से है या आप इसको कटिंग से लगाना चाहते हैं तो इसकी कोई सी भी ब्रांच आप लीजिए यहाँ से और इसको कट कर लीजिए, और किसी भी बढ़िया सी सैंड में या वेल ड्रेनेज मिट्टी में या बलुई मिट्टी में इसको आसानी से आप लगा सकते हैं। और इसकी प्रोपेगेशन में क्या है कि इसकी पत्तियां भी बहुत बढ़िया से लग जाती है। जैसे ये इसकी पत्ती है, अभी अभी मैंने इसकी पत्ती यहाँ से निकाली है, तो इसकी पत्ती को भी अगर आप मिट्टी में दबा दें तो भी इससे नया पौधा जनरेट हो जाता है। तो आइए, मैंने यहाँ पर एक पत्ती लगाई हुई थी तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये है, ये है वो मेरी पत्ती, ये देख रहे हैं आप, ये लगी हुई है। तो इसमें देखिए ये यहाँ से बढ़िया सी जनरेट हो गए। तो आइए मैं इसको यहाँ से निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए इधर से इस तरह से मैं इसको निकाल लेता हूँ। तो देखते हैं कि इसमें रूट कितनी बढ़िया है और कैसा है ये पौधा। चलो तो दोस्तों देख, ये है वो हमारा पौधा जो मैंने इसको पत्ती से तैयार किया था। तो देखिए इसमें कितनी शानदार सी रूट बन गई है। ये देखिए इस तरह से ये पौधे पत्तियों से भी तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए दो पौधे इसमें दो ब्रांच है, एक ये और एक ये। ये देखिए तो अब इसको हम यहाँ से, ये देखिए ये पहले इस पत्ती से ये रूट डेवलप हुई और रूट के बाद ये पौधे, दो पौधे इसमें तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों आइए मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। देखिए ये हमने इसमें मिट्टी लेते हैं थोड़ी सी और इसको लगा देते हैं। तो वेल ड्रेनेज मिट्टी लेकर के आप इसको लगा सकते हैं बहुत आसानी से। एक बार इसमें पानी डाल दीजिए, बाकी ये तीन चार दिन इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों इस क्रेसुला या कुबेराक्षी पौधे के बारे में छोटी सी टिप्स ये है कि आप इसमें इस समय घनघोर धूप से इसको बचाएं। बहुत सारी घनघोर धूप इसमें पड़ेगी तो इस तरह से पत्तियां इसकी सिकुड़ सकती हैं। ये देखिए इस तरह से पत्तियां इसकी बेकार हो जाएंगी और जलने लगेगा ये पौधा। और इसकी मिट्टी में कम से कम पानी आप दीजिएगा। जब आपको लगे कि इसमें एक इंच से ज़्यादा आपकी मिट्टी सूख गई है तब इसमें पानी दीजिएगा, क्योंकि इसकी पत्तियों में ऑलरेडी बहुत सारा पानी होता है। तो दोस्तों ये था हमारा धन वृद्धि या शुभ प्लांट वाला वीडियो। कैसा लगा दोस्तों ये मेरा वीडियो? वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच. और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही खूबसूरत वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूं।